हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास एट्थ की poem Macavity the mystery cat. तो इस पोयम में हमें बताया गया है मैकाविटी एक mystery cat है। मिस्ट्री का मतलब होता है रहस्य, जिसको समझ पाना काफ़ी मुश्किल होता है या पता लगाना मुश्किल होता है। तो मैकाविटी एक mystery cat है जो कि छुपी रहती है, जो कि एक क्रिमिनल है, क्राइम करती है और हमेशा छुपी रहती है। वैसे तो वो इधर उधर घूमती रहेगी, मगर जब वो कोई क्राइम कमिट कर लेगी उसके बाद उसको जब ढूँढने की बारी आएगी तो वो गायब सा हो जाता है, वो कैट जो है। तो स्टार्ट करते हैं। Macavity a mystery cat, he is, sorry इसमें ही है, मैं शी बोल रही थी बट ही है। He is called the hidden paw, उसको हिडन पॉ मतलब छुपा हुआ पंजा कहते हैं। For he is the master criminal who can defy the law. और वो जो कैट है वो एक बहुत बड़ा क्रिमिनल है और वो सारे लॉज को डिफाई कर सकता है, तोड़ सकता है, डिसोबे कर सकता है। He is the bafflement of Scotland Yard, the flying squad's despair. वो बेफलमेंट है, एक पजल है, एक पहेली है। किसके लिए? स्कॉटलैंड यार्ड के लिए। स्कॉटलैंड यार्ड क्या है? हेडक्वार्टर है लंदन पुलिस फोर्स का। फ्लाइंग स्क्वाड है ग्रुप ऑफ पुलिस और सोल्जर्स जो कि एकदम से रेडी रहते हैं कोई भी जब वारदात होती है उसमें जाने के लिए। डिस्पेयर का मतलब होता है मतलब पता नहीं लगा पाते हैं उसके बारे में कुछ भी, परेशानी सा बना हुआ है ये Macavity cat. For which they reach the scene of crime, Macavity not there. ये सब जो स्कॉटलैंड यार्ड हो या फिर फ्लाइंग स्क्वाड हो, ये जैसे ही इस क्राइम के सीन पर पहुँचते हैं, उस जगह पहुँचते हैं जहाँ पर क्राइम हुआ था, मैकाविटी कैट नहीं होता वहाँ पर। Macavity, Macavity, there is no one like Macavity. Macavity जैसा कोई नहीं है। उसने सारे के सारे जो ह्यूमन लॉज हैं जो मानव ने बनाए हैं वो सब लॉज तोड़ रखे हैं। उसने तो लॉ ऑफ ग्रेविटी को भी तोड़ रखा है। उसकी पावर जो है लेविएशन की, मतलब फ्लोट करने की एयर में बिना किसी सपोर्ट के, उसको ऐसा मतलब कि उसे लोग देखते ही रह जाते हैं, स्टेयर करते हैं, घूरते ही रह जाते हैं उसको, उसकी जो वो ऐसे घूमता है वो हवा में। And when you reach the scene of crime, Macavity is not there. और जब आप उस क्राइम के सीन पर पहुँचते हैं जहाँ पर क्राइम हुआ होता है तो मैकाविटी वहाँ पर नहीं मिलता। You may see him in the basement, you may look up in the air, but I tell you once and once again, Macavity is not there. आपको वो ऊपर हवा में दिख सकता है, इधर उधर कहीं भी दिख सकता है, मगर जब आप उसको एक्चुअली ढूँढने जाएँगे तो मैकाविटी आपको वहाँ पर नहीं मिलेगा। अब मैकाविटी क्या है? मैकाविटी एक जिंजर कैट है, एक कैट है जो काफ़ी, जो का मतलब टॉल है, लंबा है और पतला सा है।
You would know him if you see him for his eyes are sunken in. आप अगर उसको देखेंगे तो आप उसे पहचान जाएंगे या जान जाएंगे, उसकी आईज जो है अंदर धसी हुई हैं, संक है अंदर की तरफ। His brow is deeply lined with thought, his head is highly domed. और उसकी जो आईब्रोज हैं वो बिल्कुल लाइन की फॉर्म में है और उसका जो सर है वो डोम जैसा गोल गोल सा है। His coat is dusty from neglect, his whiskers are uncombed. उसका जो कोट है जो वो पहना हुआ है उसने, वो मिट्टी सी चढ़ी हुई है क्योंकि वो उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता, नेग्लेक्ट है, ज़्यादा ध्यान नहीं देता। उसके जो विस्कर्स हैं, कैट के विस्कर होते हैं ना जो मूछें दिखती हैं, एक दो तीन चार देखिए जैसे ये है, ये जो इसके तीन है ना धारियाँ नाक के पास वाला, तो ये विस्कर्स होती है कैट की। वो जो है अनकॉम्ड रहती है, उसमें कंघी नहीं करता है, वो कॉम्ब नहीं करता है। He sways his head from side to side with movements like a snake. और उस, वो अपना सर इस तरीके से हिलाता है इधर उधर जैसे कि कोई स्नेक हो, कोई सांप घूम रहा हो। When you think he is half asleep, he is always wide awake. जब आपको लगेगा कि वो आधा सोया हुआ है, वो बिल्कुल अच्छे से जगा हुआ होता है। Macavity, Macavity, there is no one like Macavity. Macavity जैसा कोई भी नहीं है। For he is a fiend and sorry fiend in feline shape. और वो जो है वो फाइंट है, एक डेविल है कैट की शेप में। फाइंड इन फेलाइन शेप का मतलब है डेविल मतलब एक राक्षस या दानव है एक कैट की शेप में। अ मॉन्स्टर ऑफ डिप्रेविटी, एक मॉन्स्टर है वो, बहुत ही गंदा है। डिप्रेविटी मतलब मॉरल करप्शन, जिसका जो एक मतलब अच्छा नहीं है बिल्कुल भी, ये है इसका डिप्रेविटी का मतलब। You may meet him a You may meet him in a by street, you may see him in the square, but when a crime's discovered, then Macavity is not there. तो आप उसे कहीं पर भी देख सकते हैं, आसपास स्ट्रीट पर या कहीं पर भी किसी कोने पर, मगर जब क्राइम डिस्कवर होगा कि भाई कोई क्राइम हो गया है, तो वहाँ पर आपको मैकविटी नहीं मिलेगा। तो इसमें हमारे हो गए हैं इसके, ये पूरी हमने पोएम की एक्सप्लेनेशन समझ ली। अब हम देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। तो पहला है read the first stanza and think. हमें पहला स्टेंजा जो है पढ़ना है और फिर उसके बारे में सोचना है कि क्या इसमें बताया गया है। तो क्या है इसमें, is Macavity a cat really? क्या जो मैकविटी है वो सच में एक कैट है? तो ये, ये है फर्स्ट वाला। सेकंड है if not who can Macavity be? अगर क्या मैकविटी सच में एक कैट है? तो बताना है हाँ, पोएम के अकॉर्डिंग मैकविटी एक कैट है, मगर एक कनिंग, एक बुरी कैट है, बुरा कैट है, सॉरी फीमेल नहीं है, मेल है। सेकंड है if not who can Macavity be? अगर कैट जो है ना हो मैकविटी तो वो कौन हो सकता है? तो अगर वो कैट नहीं होगा तो वो एक गंदा चोर हो सकता है। If not a cat he can be an expert thief और क्रिमिनल और अ मिस्टीरियस क्रीचर।
तो अगर वो कैट नहीं है तो एक बहुत बड़ा क्रिमिनल हो सकता है वो, जो बहुत क्राइम करता हो, कोई एक्सपर्ट चोर हो सकता है, या फिर कोई एक अलग सा क्रीचर जैसे कार्टून्स में दिखाते हैं ना, वो भी हो सकता है। तो इसमें आप बहुत एक्सपर्ट थीफ लिख सकते हैं। फिर कंप्लीट करना है सेंटेंसेस को। फर्स्ट है a master criminal is the one who, एक मास्टर क्रिमिनल, एक बहुत बड़ा क्रिमिनल कौन होता है जो अरेस्ट से बच जाता है और बच के निकल जाता है। Who can escape from the scene of crime. तो इसका आंसर है who can escape from the scene of crime, जो क्राइम के सीन से भाग जाता है। सेकेंड है Scotland Yard is baffled because, जो स्कॉटलैंड यार्ड है वो बेफल्ड है, परेशान है, क्यों है? क्योंकि वो जो क्रिमिनल है उसको नहीं पकड़ पा रहा है। Scotland Yard is baffled because it fails to get a clue about the criminal, और या फिर it fails to catch the criminal, it fails to catch the criminal. Third है dash because Macavity moves much faster than them. भाई बहुत ज़्यादा फास्ट भागता है किससे? फ्लाइंग स्क्वाड से। क्यों? Flying squad is not able to catch him, so इसलिए ऐसा कहा गया है Macavity is much faster than them, flying squad से। थर्ड है a cat I am sure would walk on a cloud without coming through. इसका मतलब क्या है? Which law of Macavity breaking in the light of the comment above. तो कौन सा वो है जो ये वाला क्वेश्चन है कि वो एकदम भाग जाता है और कौन सा लॉ वो जो है तोड़ रहा है, वो law of gravitation, law of gravity को तोड़ करके वो मतलब बिल्कुल एकदम भाग सा ही जाता है जगह से। फिर रीड, फोर्थ क्वेश्चन है, read stanza 3 and then describe Macavity in 2 और 3 sentences of your own. आपको अपने सेंटेंसेस में बताना है कि आपने जब स्टेंजा 3 पढ़ा तो मैकाविटी कैसा है। तो Macavity is very cunning, cunning काफ़ी ख़राब कैट है, सो ऐसे करके बोल सकते हैं आप Macavity is a very cunning cat. He is very tall and thin, his eyes are sunken in, his head is like a dome, he never comb his whiskers, he don't care about his coat. ऐसे करके आप लिख सकते हैं। He is cunning, he is tall and thin, his eye is sunken, he never comb his whiskers, his coat is soiled, खराब सा है, इस टाइप से। फिर ट्रू फॉल्स हमें बताना है फिफ्थ में। तो फर्स्ट है Macavity is not an ordinary cat, बिल्कुल सही बात है, वो तो बहुत ही कनिंग और क्रूअल कैट था। सेकंड है Macavity can not do what a fakir can easily do, तो ये तो फॉल्स है भाई, मैकाविटी तो कुछ भी कर सकता था, कोई भी क्राइम के सीन से भाग जाता था, फॉल्स है ये। Macavity has supernatural powers, सुपर नेचुरल पावर्स कह सकते हैं ट्रू, क्योंकि कहते थे ना लॉ ऑफ ग्रेविटी को भी तोड़ सकता है, ऐसे उड़ जाता है, तो yes true. Macavity is well dress, smart and bright. नहीं नहीं नहीं, वेल ड्रेस तो नहीं था, उसका कोट ऐसे ही ख़राब सा रहता था, तो ये फॉल्स है। Macavity is a spy, tricker, criminal and rolled in one. तो हाँ, वो क्रिमिनल भी था, स्पाई टाइप का भी था, ये ट्रू है। फिर सिक्स्थ है, having read the poem try to guess whether the poet is fond of cats, if so why does he call Macavity a friend and monster. तो ये तो मतलब ऐसा कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। ये वाला यहाँ तक था, फिफ्थ तक था, तो ये ऑलमोस्ट हो गया हमारे पोएम की explanation, question answers complete. Thank you.